हेलो स्टुडेंट्स आज तो हाड़े सामने मैं इंग्रिश क्रेमर दा मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक लाके आया है टेंसर्स बेसिकली असी टेंसर्स नूँ तेन मेन पार्ट स्विच डिवाइड कर दें हां प्रेजन टेंस पास्ट टेंस फ्यूचर टेंस वर्तमान काल पूद काल टें विक काल अगे असी इन तेना टेंसर्स नूँ चार सब केटेगरी वेज डिवाइड कर दें हां इंडाफिनेट और सिंपल कंटिन्यूज प्रफेक्ट ते फोर्थ हुन दी है प्रफेक्ट कंटिन्यूज जेदे वेच असी प्रफेक्ट दे ते कंटिन्यूज दे डोना दे फार्मूलाज जान जो लाज ने कहलो कहलो उना इन जुआ इन के असी प्रफेक्ट कंटिन्यूज दो बनाउंदे हां असी जानन दी कोशिश कर दे हां कि आखे टेंसर्स हुन्दे कीने ते किमें कम कर देने ते की दर सौनली वर्थे जान देने असलेच टेंसर्स कुछ ना होके वर्ब दीक फॉम ही थैंसर्ज दा सारा कम जड़ाव रर्ब दे जर्यगे ही कीता जयंदा हो है टेंसर्स दे विच वर्ब ही दसदा है टाइम बारे ये भी दस दा है कि उस समय कगना ज़ह सी, ओמת्लीट हो चुपा सी चाल रहा सी ये सबकुछ दर्शाओं लिए, टैंसे वेचे वर्ब दी वर्तों किती जान दी है टैंसे दी जदों भी फॉर्म चेंज हुन दी है present to past और future then सिर्फ ता सिर्फ वर्ब भी चेंज हुन दा है पाकि सब्जेक्ट ते अब्जेक्ट नो कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पहिंदा है ते टैंसेज बेचे तसन वास्ते की टैंसेज चाल रहा है की काम चाल रहा है जा काम कंपलीट हो चुक्या है असी इना दियें जो चार सब कैटिगरीज ने उना दी वर्तों कर दें है आओ असी होन इना दियें जो सब कैटिगरीज ने उना उत्ते कुछ थोड़ा चांदर पहुंदें हां ते जान दें हां की होना दा की काम है फर्स्ट के नहा सिंपल टैंस इंडेफिनेट इंडेफिनेट है और प्रेजंट टैंस दे विच हैप्चुल जाने के साधियां जो आता बन चुकियां ने रोज मरा दियां जिनमें स्वेरे उठना जल्दी उठना एक्सेसाइज करना जाह साधा रूटीन वर्क है जिमें रोज स्कूल जाना ओना नूद्र साउन ली जहन दफ्तर जाना नूद्र साउन लै प्रेजंट इंडेफिनेट दी वर्तों किती arrival क्रेamp ad चुक क्या ने हो चुक्यां कहनदा है जोनों को क्या और कि न्यक्तंगी कि यह के न शुक्या कि पर कि आध्य प्लाइज, आंशां ay다고 क्मेनिक फुलर होast तक शुरू नहीं होया है कि एक्षन है काम है कंबल नहीं होया है तो अजय तक लगातार चल रहा है प्रफेक्ट टैन्स वैश्ची जिवर तो करते हैं। perfect continuous tense the action is going on continuously over a long period of time and is yet to be finished means means of come the past which is started to be a good day again again the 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 A beautiful the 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 अपनी स्कूल दा जो शैशन होंदा है उन्नों ले सकते हैं असी एता जनरल ली तौरते जरे सब कैटिगरीज ने टैंसर दिया उन्ना दी डेफिनेशन पड़िया ने फोन असी एकल्ले कल्ली सब कैटिगरीज नों जान दे हां क्योंकि में कम कर दी है तो किस तरह आंदे नाल ओ टाइम दशेंदी है फ्रस्ट है प्रेजंट इंडफिनेट और सिंपल प्रेजंट अस इदे वीच सब्जक्ट प्लस वर्ब दी फरस्ट फोर्म लग दी है नाल एश जा एश दी वर्तुहन दी है प्लस अबजक्ट एश जा एश वर्ब बच उत्थे लागदा है जितित जरा सब्यक्ट'? व शिंग्लर होवे अर्थात एक चीज्ज़ जैंब इस इसदी वर्तों नहीं करते हैं एक्जेंपल देता औरते डॉग बार्क्स इदे विच जिरे सब्जक्ट ने वह एक तो ज्यादा दी गालकार्या है इसकर के असी वर्ब दी फस्ट फॉर्म देना यास दी वर्टों नहीं की थी डॉग बार्क्स इदे विच जड़ा है वह एक ही चीज बारे गालकार्या है इसकर के असी वर्ब देनाल एस दी वर्टों कीती है एक और एक्जेंपल आसी देख सकते हैं गर्ल प्लेज होकी गर्ल्स प्लेज होकी फर्दने यूज़स ऑफ सिंपल प्रेजन टेंस आर एडी असी यूज़स डिसकस कर चुके हां के हैप्शुल जा रूटीन वर्क उनुदर संवधा है जिवें के आई गेट अप एवरी डेज फाइव ओक लोग की मैं रोज जानना सुबह पांची वज़े उठ दा हां जयानिके हैप्शुल होगी अत्वादी आदत होगी जात वहड़ा रूटीन वर्क भी कह सकते हैं आसी यूज़स जो है ओब्जेक्ट है एड़ फाइब जड़ाओ टाइम नुँ दर्सार्या है तो एक्सप्रेस ये नर्टूथ जेडियां पूरन तौर से सचाइया ने जिन्ना नुँ कदी भी चुठलाया नहीं जा सकता उनना सचाइया नुद्रसाउन वास्ते भी असी सिंपल प्रेजन फेवर्स वर्ब है ते दाब रेव जड़ा है वह एथे अब्यक्टता काम का रहा है यह जदे मेन यूजर सी जथे असी नुँ यूज कर दे हां हो और भी यह दियां डेफिनेशन ने तुस्सीर नुँ पाढ़के समझ सकते हो तो आदेली वह भी यूसफुल साबद हो सकती है है यह जो अगली टेंस थी यह सी इंगाल करन जा रहे हैं वह है प्रेजन्ट कंटिन्यूस टेंस एदेवेट सिब्जेक्ट प्लस इस एम और इस जड़ा है वो सिंगलर दे नाल एम जड़ा है आईदे नाल आड़ जड़ा है वो प्लूडल दे नाल लगदा है तो वो आजए फस्ट फॉर्म हें ढल आई एंगे टी वर्तों चित आज्ञां दी है यह प्लस अबजेक्ट इधिगाल मैं कह के कि ING दी वर्तों हमेशा ही वरब दी फस्ट फॉर्म दे नाल ही हुंदी है, और किसे भी वरब दी सैकेंड या थर्ड फॉर्म दे नाल असी ING दी वर्तों नहीं कर सकते, क्रेमेटिकल जूल दे अनसार, एग्जेम्पल्स, I am going to market, I subject है, am, एदर संदा है के singular है, गोइंग, वह दी फस्ट फॉर्म गोदे नाल आई एंजी दी वर्तों किती गई है, तू दा मार्किर जड़ा है, वो इत्थे अबजेक्ट है, यूजेज ऑफ प्रेजन कंटिन्यू स्टेंस, के प्रेजन कंटिन्यू स्टेंस नो सी किनना हलाता नूँ या किस समय नूदर सौन ली वर्तों दे हां, फार अनक्शन गोइंग, एदर टाइम आउफ स्पीकिंग, के बोल दे समय जेड़ा कम हो रहा होवे, उनुदर सौन वास्ते असी प्रेजन कंटिन्यू स्टेंस नी वर्तों कर दे हां, जीवें के दाब वाइज आर प्लेइंग क्रिकेट इन दा ग्राउंड, जीवें के जदो यह वाक्य बोल ला गया सी, वो समय जेड़े लड़के सी वो ग्राउंड दे वेच्चे क्रिकेट खेड रहे सी, इदे विच दाब वाइज जो की है सब्जेक्ट है, आर जो है वो एदर संदा है के एक तो जादा लड़के खेल रहेने, प्लूरल उदर संदा है, प्लेइंग जो है वो एक तरह की है इथे, प्लेइंग ये वर्ब है, वर्ब दी फर्स फर्म देना आ आई अजी, क्रिकेट इन दा ग्राउंड, ये अज़ा अब्यक्ट दा इथे कम कर रहे है, फारा टेंप्रेरी एक्शन दाट में नाट बी एक्चुली है एर दा टाइम आफ स्पीकिंग पट वाज हैंग इन रीसेंट पास्ट और इस तिल हैपनिंग इन दा फ्यूचर अर्थात जहे का मनू दर्सौन वास्ते, जो की असल वेच होन नहीं वापरया हुंदा है, जो कुछ समय पहला वापरया हुंदा है, जा थोड़ा समय पहला वापरया हुंदा है, ते पूरी आशा हुंदी है कि उप्यूख वेच भी वापरेगा, उसनों दसौन वास्ते वेचिंग कंटिन्यू स्टेंस दी वर्तों कर दे हां, इदी बैस एक जामपल नहीं है, तो हाड़ी जिस तरह रोज पीरिट लग देने क्लासे बेच, जब मालो तड़ा फस्ट पीरिट जड़ा है, वो इंगिलिशता लग रहा है, ते अगले देन भी यो पीरिट जड़ा हो इंगिलिशता लग लगेगा, उसनों जे तुसी रसे दसना होए, ता उसनों तुसी दसन वास्ते जड़ा टैंस यूज करोगे, उनों प्रेजन कंटिन्यूस टैंस यूज करोगे, एक्जेम्पल दे तो और ते सी पढ़ देने हा, I am reading Sydney Sheldon nowadays, कि आज कल मैं Sydney Sheldon नाम दी किताब जो है, वो पढ़ देने हा, means, वो उने समय नहीं पर उने पहला भी पड़ी सी, चाहे के इंटे पहला, चाहे के दिन पहला, तो कल भी अग्ये भी उनों पड़ेगा, जेहे गला नों तो सौन वास्ती वेसी, प्रेजन कंटिन्यूस टैंस टैंस यूज करते हां, उनना लई भी असी जेह है, कंटिन्यूस टी कल कर दे हां, यह ओमिंग है, जो आसी पहली गेजैंपर दे चुके हैं, इंग्लिस टे लेक्चर वाली, इससे ज्यादा आता है, दूल जड़े है, उनना दोहराया जा रहा है, वख्री वख्री लैंग्विज करके, इस करके मैं अगला जना पार्ट है, वो है present perfect tense, यह perfection वास्ते यूज हन्दा है, यह ते विच subject plus has, singular वास्ते, have, plural वास्ते, verb the third form plus object, इते एक गाल नोट करने वाली है, कि verb the third form, always, ते always tense दे विच प्रफेक्ट दे विच रही लग दी है, चाहे वो present होवे, चाहे past होवे, ते चाहे future होवे एक्जाम्पल दे तो और यह सी देख सकते हैं, they have played a match, they जो है, subject plural है, इस दे नल है, वर्तों कीती गई है, played a third form, played यूज कीता गया है, she has cooked the food, she जो है, singular है, इस दे नल हैस दी वर्तों गई है, cook जो, ओधी third form cooked, यूज कीती गई है फर्तने uses of present perfect tense, present perfect tense नो सी किनना हलाता वीचे वर्त दे हां, to indicate the complete activities in the immediate past, ओह कम जो हुने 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 हुए होन, उना का मनुदर सौन वास्ते ऐसी present perfect tense दे यूज कर दे हां, जिवें कि he has just gone out के हो, हुने ही इत्तों गया है, अर्थात, ओधी जानतों बाद कोई होर व्यक्ती नहीं गया उस रूम दे विच हो, ता उस सहला आत उनों दे सौन वास्ते हैसी present perfect tense दे यूज कर सकते हैं, फर्दर जो एक्स्प्लेनेशन ने उस सवेच विच से गालनों ही दर्साया गया है वाकवक तरीके दे नाल, पर ओधा meaning से में निकल दायस करके ओनानों मैं नहीं दोहरा रहा, तुसी चाहोता आनों पडशक दियो, लास्ट टेंस है इस पार्दा वो बंदा है present perfect continuous tense, इस ते वेच यसी perfect ते continuous दोना दे जुरू नहीं कंबाइन कर दे हां, फिर इस अंडेंस नों फॉर्म किता जान्दा है, जिवें के दोना वे subject commons ने इस करके असी subject दोना वी चुन ले लिया, है जो है वो प्लूरल वास्ते यूज किता जन्दा है perfect वेच ते continuous वेच आर यूज किता जन्दा है इस करके असी singular दी जगाते हैस ले ले लिया, कवेच अन्दा है कोऊंकि बीन जेडा है वो वर्ब थी थारड फ़र्म है बी वाज बीन जो की प्रफैक्ट जी अंडेंस वेच तैर्ड फोन लाख दिस है इस करके continuous देनार प्रफेक्ट नूं दस्वास्ते असी भी इंदी वर्तों कर दे हां उस तो बाद मेन वर्ब दी फॉर्म देनार आई एंग जी जो की continuous दस्वांदा है इस करके कि सुबा तो ही वर्खा हो रही है कि इदे विच इट सिंग्लर सुब्याक्ट थेसना है अज लगा होया है बी जो है प्रफेक्ट नूं दस्वांदा है रेनिंग जो है वह कंटिन्यूटी नूं दस्वांदी है सिंस मॉर्ण जो टाइम दसारी है फर्दर गजैंपल तो उसी पड़ साकते हो जो कि प्लूरल देना अलब नहीं आ गई यहांने फार उनना हलातना वीच लगदा है जित्थे कि टाइम पक्का पता ना होवे उक्का पक्का जो असी टाइम दस देहां उस दस्वास ते फार्दर यूज कर देहां यह दो सानु पक्का टाइम पता हुंदा है perfection हुंदी है सारी को टाइम दीता हो दो आसी सिंस दा यूज कर देयां तुसी इंग्जेंपल वे डिफ्रेंस दोना वेचे देख सकते हो अगे यूज जो प्रेजन प्रफेक्ट प्रफेक्ट कंटिन्यू स्थेंट कि कि नहला तंद्र सौन वास्ते नों वरते जानता है कि फारन एक्षिन विच बिगें एड सम टाइम इन पास्ट ओ एक्षिन ओ कम जो कुछ समय पहला ही पास्ट वे शुरू होया हुए एंड स्टिल कंटिन्व जो अजे तक चल रहा हुए विदा प्रफेक्ट कंटिन्यू टेंस एक कम दो सौन वास्ते असी इस टेंस नों यू कि अज दे लें इन नहीं हों जो पास्ट टेंस ने ठीक है और अगली वीडियो बेच से पास्ट ते फूचर टेंस से डेफिनिशन जो है मैं तनू प्रोपर तो डिस्क्राइब कराऊं आँगा ठीक है ओके सुटेंस थैंक्यू सो मच